हेलो एब्रिवान मैसल्फ अप्सेक्षवे अन्विटर नालेज में आपका स्वागत है तो सुड़न आज के इस वीडियो में लेकर आया हूं मैं क्लास नाइन सेनट के लिए बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक जो कि है हमारा चैक्टा नम्मर त्री न्यू टॉपिक है ट्रैं बहुत इंपोर्टेंट है जो कि हम लोगों ने इसका टॉपिक आपकिया हुआ हुआ है जिसमें इसका थेरम था पहले इंपहस को जाका है कि बोलता क्या है यह मेरद अन एक्स्ट्रियर एंगल अफट रेंगल is equal to the sum of its remote interior angle. तो बच्छो अब यह जो मैं थेरम बोला, exterior angle, interior angle, यह होता कैसे है, बनता कैसे है और इसका क्या use है, तो बच्छो पहले इसका हम comfort क्लियर करेंगे कि remote interior angle and exterior angle क्या होता है, इसके बाद हम लोग करेंगे यह थेरम, तो चलो बच्छो करते हैं, शुरुआत, concept और basic के साथ Okay, student तो बने हैं, हमें triangle draw किया हुआ है, triangle ABC, अब हम देखते क्या है, कि इस triangle में exterior angle कहां बनता है So, dear student exterior angle के लिए, बस कुछ खास नहीं हमें बना होगा linear pair angle, कैसा जो exterior मतलब exterior मतलब what, triangle के बाहर बनने वाला angle, नाम समाल में पाद रहा exterior angle, जो triangle के बाहर बने, So, suppose अब यहां पर बने इस लाइन को बने यहां पर का किया, straight line बने ब्रॉकर दिया, तो यहां पर का कुछ देख रहा होगा बच्चो तो AC, आप सबसको में नाम देता हूँ, मालत यह मेरा M है, So, AC, M और AC, B बन रहा है linear pair और यह जो angle बना है बाहर का angle उसको हम प्यार से बोलेंगे exterior angle, यानि कि अगर हम बात करें angle X, तो angle X is exterior angle, exterior मतलब क्या triangle के बाहर बनने वाला angle, बहुत easy है लेकिन हम देखते हैं कि triangle के बाहर ऐसे कितने angle बन सकते हैं, इसे मैंने BC की line को मैंने draw किया वैसे हम लोग AC को भी आगे extend कर सकते हैं, जैसे मैंने AC को extend किया तो एक और angle यहां पर फॉर्म हो गया जिसको लोग प्यार से मैं लाम देता हूं सपोस्स यह मेरा है D, तो अपर यहां पर आपको का दिख्रावा लेंडियर पर बस जहां लिनियर बनेगा समझाना कि market में एक दमाब अगल आ चुका है तो बच्चों यहां पर दिखना यह एंगल यह जो एंगल है यह भी मेरा क्या बोलेगा इसको मैं से ले रहता हूं वाई तो अब आपने क्या देखा कि जहां पर मेरा वाटाइस है यह कि पॉइंट एंगल बनने ही बनने वाले हैं यह फॉर्म होंगे हर पॉइंट पर सबकूश अब मैंने इसको एक्स्टेंड किया यहां पर भी एक एंगल पर हो रहा है और वह ले मेरा यह सब स्कोश को में लेता हूं स्मॉल ए और मैं एटे को ही मैं एक एंगल फॉर्म हो रहा है बच्छों और यहां पर आकलएंगल बने रहा है खेंगिशि के summarism чем ऐसेंड़ा हूं उसे लेता हूँ मैं Z तो यह जो एंगल बना इस्टीरियर एंगल सब उस्वर लेता हूँ Y similar ही बच्चों में AB को गम extend करूं ऐसा तो यह जो एंगल बन रहा है इदर यह इस लिए लेता हूँ जग्सेट तो यह नेरा क्या बन रहा हुष टीर एंगल तो इससे हमें यह इमालुम पड़ेगा एक ट्राइंगल में एक ट्राइंगल में कितने एक्सटीर एंगल एक्स और बन गया एकशर वाई इता उतक कोग्यों एक्स्टियार एंगल धर्टट इसमोल जैटेश यह कंफ्यूस आंगल तो स्वेट्ट यह हैं मेरा ती तो स्माल डबलू स्माल जैट मॉलल लिए यानि कि देवाद टॉटल एक्स्टियार एंगल हुआ तो formas यहसे अगर आपको क्रते हैं में क्या UH पूल होते का 60 एंगुल और हुआ कि तो आप करने को बाहर निख्रप्स रिमोट इंटिडिएन एंगर आप हम bubblesा डिखा था इंपॉर्टेर गाहां ऑनीचिय आ बातका सटेहां एंपॉर्ट मतलब क्या इस अंगल के पर यहां पे oxygen उड्म सब्स्टेनग्स काश किया है एक है अंगल वाय एंगल dem और आम ढ़्मल समाल लेते हैं कि अगर इसे मैं आप्स्टेंट कर दिया आइसा और जो एनया एंगल फॉआ यहां पर प्रिम्ल पिता हूं स्साओल पी एक उस्टरियर एकश्ट्रियㄱ प्रफोकस जब आप इसको लेंगे एंगल यानि कहा बन रहा है एंगल बी पे एंगल बी मेरा क्या हो जाएगा दुनों मेरा ना इसमें भी आ रहा है और बाहर बादे में भी आ बढ़ आप देखना अच्छा अच्छा वुकस करना बच्चो अगर आप स्मॉल पी को लेंगे एंगल तो ये एंगल भूल जाओ रिमेनिंग आप कहा बच रहा है य और टी इसके लिए इसे स्मॉल पी के लिए वाई और पी क्या हो जाएगा रिमूर इंटिरियर एंगल तो यह एंगल को close कर दो, जो remaining angle बच रहा है, Z और T, तो यह W के लिए Z और T मेरा क्या हो जाएगा, remote interior angle, बहुत easy सा concept है, यही था, जब यहाँ पर X लिया, तो Y, Z बना मेरा remote interior, जब मैंने D लिया, तो इसको छोड़ दो, remaining को बचेगा, Y और T, यह बरा हो जाएगा, remote interior, जब आगा समझ में आ रहा होगा, तो बच्चो इसके ऊपर हमारा यह theorem है, और theorem क्या बोलता है, the measure of an exterior angle, of a triangle, is equal to the sum of its remote interior angle, बच्चो आज इस theorem को हम जो चलते हैं, proof करते हैं, तो बच्चो काता है सुरुबात इस theorem के साथ, ओके बच्चो तो इस chapter में यह theorem बहुत ही important है, और यह theorem क्या ब is equal to the sum of its remote interior angle, so यह मैंने triangle रहा कर दिया है already, in this triangle, a, b, c, in this triangle, a, c, d is a exterior angle, ठीक है, a, c, d मेरा क्या है exterior angle है, यह क्या बोलता है, हमें प्रूफ का करना है, कि जो exterior angle का value होगा, मैंने क्या zoom किया है, वो जो a होगा ना, वो remote interior angle के equal होगा, यह sum of remote interior angle है, यह हमारा, अगर मैं a, यह कि मेरा है, क्या है, बच्छो, exterior angle, चब यह, इसे हम cover कर लेते हैं, तो बच्छा क्या है, मेरा remaining angle, x और y, so x, y, मेरा का जागा बच्छो, remote interior angle, so बच्छो, याने कि इसका value, इन दोनों के sum के equal होगा, ऐसा मुझे proof करना है, ठीकि बच्छो, example, आप बताऊं, कि अगर मालत तो ह 70 है, और यह कितना है, 70, तो 70 प्लस 40 कितना होता है, 110, तो जो इसकी value क्या होगी, 110 होगी, याने कि यह x का जो भी value होगा, y का जो भी value होगा, इन दोनों का addition, इस exterior angle के equal होगा, बहुत easy concept है, बच्छो, चलिए हम उसे करते हैं, proof, तो बच्छो, यह तना theorem था, आप करते है, given, अब हमें मालूम क्या है, हमें क्या पता है, बच्छो, हमें यह पता है, कि in this triangle, ABC, ACD is an exterior angle, so लिख देंगे, angle ACD is an exterior angle, exterior angle of a triangle, ABC, so अचो यह था मेटा given, जो हमें पता है, अब हमें क्या proof करना है, so exterior angle का value, यानि की measurement, कौन है A, ठीक है, तो बच्छो, हमें क्या करना है, to prove that, अब बच्छो, मलिना, short form, to prove that, angle A की value, यानि angle A is what, exterior angle, जो की sum of remote interior angle के equal होगा, so हमें ये proof करना, angle X plus angle Y, बच्छो, ये मुझे का करना है, proof करना, बहुत easy way से, मैं आपको यहाँ पे teach करूँगा, so, अब हमें करना है proof, आपके exam में ये theorem 4 mark के लिए बूच सकता है, कि इतने mark के लिए 4 marks, ठीक है, बहुत easy है, इसमें हमें हमें 2 theorem apply करना है, जो कि the sum of measurement of all angle of triangle is 180 degree और एक apply करना है, बहुत easy है को देखते हैं, बच्छो ट्रेंगल ABC में देखेंगे, inner triangle ABC, inner triangle ABC, small x, small y, small z, देखो, small x, small y, small z, is equal to 180 degree, इसे ले लेगे, number one, यहां लिए दिंगे, बच्छो reason, property of triangle, बस चलेगा, property of triangle, you can write यहाँ, property of triangle, बच्छो बहुत important है, reason लिखना, जो भी आका statement आ रहा है, बहुत statement कैसे आ रहा है, क्यों आ रहा है, जमेक्टरी में, reason लिखना बहुत important है, अब अब अच्छो यह तो था मेरा, the sum of, the sum of measure of all angle of triangle is 180 degree, तो बच्छो यह था बहुत easy concept, अब देखो यहां क्रोफोकस, z और a, बच्छो अगर मैं z और a को add करूं, इस z और a को मैं अगर add करूं, तो क्या बन जाएगा, linear pair angle, so angle z plus angle a is equal to 180 degree, question number two, this is अब बच्छो, linear pair angle, तो बच्छो, आपका answer almost आने ही वाला है, so one को देखो two को देखो, one को देखो, two को देखो, यह है मेरा left hand side, जिसका value क्या आए, 180, यह है मेरा left hand side जिसका value क्या आए, 180, तो बच्छो बहुत easy है किसी का right hand side, right hand side equal होगा, left hand side और left hand, सब भी का होगा equal होगा, So you can say that from 1 and 2, we get, what we get, angle x plus angle y plus angle z, which are equal to angle z plus angle a. अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा है, तो कुछ नहीं करने का 180, यहाँ पर लिखा हूँ अब अच्छो, ठीक है, यहाँ पर लिखा है 180 राइट ना, तो z plus a, किसके इक्वल है 180 के, तो जहाँ पर 180, I can write z plus a, बहुत एजी है, जैन नहीं आपको चो, z, z get cancelled. So, therefore, next step में हमारा जाएगा, angle x plus angle y is equal to angle a, that's mean, हमारा आगे बच्छो, final answer, angle a is equal to angle x plus angle y. यह है मेरा sweet and salt प्यादा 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 प्रूफ, बहुत एजी है, हमारा बड़ा statement था कि the sum of measure of an exterior angle of a triangle is equal to the sum of its interior, remote interior angle. So, मैं आपे triangle draw किया, triangle a, b, c, जिसमें हमने दिखाया, a, c, d मेरा क्या exterior angle, वो मेरा जागे given, a, c, d, easy, exterior angle of a triangle, a, b, c, हमें क्या प्रूफ करना है कि angle a, जो मेरा exterior angle है, और x और y जो कि मेरा क्या remote interior angle है, so angle a is equal to x plus y, यह मुझे प्रूफ करना है, बट हमनों लोग ने इसके पहले खिरम देखा था, the sum of measure of all angle of a triangle is 180 degree, वो हमने वो अप्लाई किया, angle x plus angle y plus angle z, angle x plus angle y plus angle z is equal to 180 degree, this is your property of a triangle, then second one is z plus a is a linear pair angle, हम क्या देख रहे हैं, हम देख रहे हैं, इसका right hand right hand equal है, left hand side hand left hand का दखागा equal, so from 1 and 2 x plus y plus z is equal to z plus a, z get cancelled, so x plus y is equal to a, that is, angle a is equal to angle x plus angle y, बहुत ही easy हमारा यह थेरम था बच्चो, okay dear student, तो हमें इसी थेरम का यूज करना है, और यह थेरम क्या है, the property of a triangle, जिसमें वाद the sum of measure of all angle of a triangle is 180 degree, और यह थेरम है, the remote interior angle थेरम, so बच्चो इन ही दो थेरम का यूज करके हमें practice set 3.1 को खतम करना है, so बच्चो वीडियो अल्रेटी मेरा बड़ा बन चुका है, तो next video में हम सीखेंगे practice set 3.1, और एक बाद अगर आपने हमारा चनल सस्क्राइब नहीं किया, तो प्लिज सस्क्राइब माई चैनल, और सस्क्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेर भी करें अपने दोस्तों को, तो फिला आते काफी है, thank you very much and पराद.